Hello everyone, welcome to Poonam's kitchen. आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ kullad Pizza की रेसिपी। घर पर आ जाए अचानक से मेहमान और बनाना हो कुछ यूनिक सा स्नैक्स तो बनाइए इस kullad Pizza को। इस kullad Pizza को बनाने के लिए आपको ना ही डो की ज़रूरत है, ना ही आपको इसके लिए पिज़्ज़ा बेस की ज़रूरत है। तो चलिए फटाफट से इस यूनिक से पिज़्ज़ा को बनाना शुरू करते हैं। तो सबसे पहले इस पिज़्ज़ा को बनाने के लिए हमें चाहिए ब्रेड। यहाँ पर मैंने ब्रेड का एक स्लाइस लिया है। आप कोई भी ब्रेड ले सकते हैं, मिल्क ब्रेड हो या व्हीट ब्रेड हो, कोई भी ब्रेड इसके अंदर चल जाएगी। यहाँ पर मैं ब्रेड के छोटे-छोटे इस तरह से पीसेस कर लेती हूँ। यहाँ पर हमारे सारे पीसेस बनकर तैयार है, तो इसे हम रख देंगे साइड में। और सबसे पहले हम ले लेते हैं एक मिक्सिंग बाउल। तो यहाँ पर मैंने एक बाउल के अंदर इस ब्रेड के स्लाइसेस को डाल दिया है। अब हम इसके अंदर डाल देंगे कुछ वेजेस। तो यहाँ पर मैंने हाफ कप बॉइल्ड कॉर्न लिए हैं। यहाँ मैं डाल रही हूँ हाफ कप फाइनली चॉप किया हुआ अनियन। यहाँ मैं ले रही हूँ हाफ कप फाइनली चॉप किए हुए कैप्सिकम। अब मैं इसके अंदर डाल रही हूँ वन टेबल स्पून मेयोनीज। अब हम इसके अंदर डाल देंगे मिक्स हर्ब। तो यहाँ पर मैंने हाफ टी स्पून मिक्स हर्ब लिया है। आप यहाँ पर ऑरिगेनो का इस्तेमाल भी कर सकते हैं। यहाँ मैं डाल रही हूँ half teaspoon chilli flakes. अब इसके अंदर जाएगा two tablespoon pizza pasta sauce. अगर आपके पास पिज़्ज़ा पास्ता सॉस ना हो तो आप पिज़्ज़ा टॉपिंग भी डाल सकते हो। अब हम इन सभी को अच्छे से मिक्स कर लेंगे और अच्छे से इसे ब्रेड के स्लाइस के साथ और सारे वेजेस के साथ में कोट कर लेंगे। तो यहाँ देखिए बहुत ही अच्छे से हमारा मिश्रण बनकर तैयार है। अब हम ले लेते हैं यहाँ पर कुल्हड़। तो यहाँ पर मैंने इस तरह से कुल्हड़ ले लिए। आप चाहो तो मिट्टी वाले कुल्हड़ भी ले सकते हो। अब हम इस स्टफिंग को डालेंगे इस कुल्हड़ के अंदर और इसे अच्छे से फिल कर लेंगे। ऊपर तक हमें इसे फिल करना है। दोनों कुल्हड़ फिल होने के बाद हम एक बार स्पून से इस तरह से इसे प्रेस कर देंगे ताकि स्टफिंग अच्छे से सेट हो जाए। अब हम इसके ऊपर से लगा देंगे चीज़ स्प्रेड। तो यहाँ पर मैंने वन वन टेबल स्पून दोनों कुल्हड़ के अंदर चीज़ स्प्रेड डाला है। चीज़ स्प्रेड को डालकर हम इसे अच्छे से स्प्रेड कर लेंगे। आप यहाँ पर मोज़रेला चीज़ या फिर प्रोसेस चीज़ का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। मैंने यहाँ पर चीज़ स्प्रेड और मोज़रेला चीज़ दोनों का इस्तेमाल किया है। अब हम ऊपर से लगा देंगे मोज़रेला चीज़। तो यहाँ पर मैंने आधा कप मोज़रेला चीज़ ले ली है, जिसे हम इस तरह से ऊपर तक फिल करेंगे ताकि जब ये बेक करेंगे हम इस पिज़्ज़ा को तो इसके ऊपर बहुत ही बढ़िया से चीज़ का फ्लेवर आएगा और लुक आएगा। अब हम इसे और भी ज़्यादा टेम्पटिंग बनाने के लिए इसके ऊपर स्प्रिंकल करेंगे थोड़ी सी चिली फ्लेक्स। चिली फ्लेक्स को स्प्रिंकल करने के बाद हम इसके ऊपर स्प्रिंकल करेंगे ऑरिगेनो को। और ये लीजिए हमारे kullad Pizza बेक होने के लिए बनकर तैयार है। तो यहाँ पर हम कर लेते हैं इसे बेक करने की तैयारी। तो यहाँ मैंने एक कढ़ाई के अंदर नमक डाल दिया है। नमक को अच्छे से तले में फैलाकर हम इसके ऊपर रख देंगे एक प्लेट। आप चाहो तो यहाँ पर कोई आरी भी रख सकते हो या स्टैंड भी रख सकते हो। इसके अंदर हम इसे बेक करेंगे। तो पहले हम इसे लिड लगाकर प्रीहीट होने देंगे। यहाँ देखिए कढ़ाई प्रीहीट हो चुकी है। अब हम इसके अंदर रख देंगे दोनों कुल्हड़ को और इसे हम दस मिनट के लिए बेक करेंगे। तो यहाँ पर हम इसे लिड लगा देंगे और फ्लेम को लो फ्लेम पर ही रखेंगे।
और हम इसे 10 मिनट के बाद देखते हैं। तो यहाँ देखिए 10 मिनट हो चुके हैं और बहुत ही अच्छे से हमारा पिज़्ज़ा बेक हो चुका है। बहुत ही अच्छे से चीज़ भी मेल्ट हो गई है। अब हम फ्लेम को ऑफ कर देंगे और फिर से इसे लीड लगाकर थोड़ी देर के लिए इसे इसी तरह छोड़ देंगे। तो यहाँ देखिए थोड़ी देर बाद हमने इसे बाहर निकाल लिया है। बहुत ही बढ़िया सा हमारा पिज़्ज़ा बनकर तैयार है। तो फटाफट से मैं इसे आपको निकाल कर बताती हूँ। यहाँ देखिए बहुत ही परफेक्ट, बहुत ही डिलीशियस हमारा पिज़्ज़ा बनकर तैयार है। तो है ना ये बहुत ही आसान सी रेसिपी, ना कोई डो बनाना, ना कोई पिज़्ज़ा बेस को मार्केट से लेकर आना, ना कोई बहुत सारे इंग्रेडिएंट्स, बिल्कुल कम समय में kullad Pizza बनकर तैयार है। तो कैसी लगी आपको हमारी रेसिपी, हमें कमेंट्स कर कर ज़रूर बताना। Thank you so much.